आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है सुभास स्टडी सेंटर यूट्यूब चैनल पर यदि आपका अच्छा 12 के विद्यार्थियों हैं और आपके पास सामान हिंदी आथवा साहितिक हिंदी है तो आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा महत्पूर क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ त्याग पथी खंडकावे जो की रामेसर सुकल अंचल जी के द्वारा लिखा हुआ है त्याग पथी खंडकावे के लेखा कौन है रामेसर सुकल अंचल जी है और इस खंडकावे का ऐसा प्रशन जो आपकी बोर्ड परिच्छा 2022 के लिए काफी ज़्यादा महत पोड़ है और यहां पर आप देख सकते हैं यदि आप इन जिलों से हैं आगरा, गोरकपुर, गाजीपुर, सुल्तानपुर, जालोन, बरेली, लखीमपुर, खीरी, गोंडा, साजहांपुर, बाराबंकी, थिरोजाबाद और महाराज गंज, यदि आप इन जिलों से हैं तो त्यागपथे खंड का भी आपके जिलों के लिए पाठिक्रम में निर्धारित किया गया है और आज का जो मोस्ट इंपोर्टनट प्रशन है यदि आप इसे तैयार कर लेते हैं तो 2022 बोर्ड परिच्छा के लिए यहां प जहांपुर, बाराबंकी, फिरोजाबाद और महाराज गंज, तो प्रशन क्या है यहां पर आप देख सकते हैं प्रशन है त्याग पथी खंड काव के नायक अर्थात प्रमुख पात्र हर्षवर्धन का चरित्र चित्रड कीजिए त्याग पथी खंड काव का नायक कौन है हर्षवर्धन है और आपको क्या करना है हर्षवर्धन के चरित्र के बारे में लिखना है अर्थात उसकी चरित्रगत विसेस्ताओ के बारे में लिखना है और जिसके लिए आपकी वार्षिक वोर्ड परिच्छा में कितने नंबर दिर्धारित है यानि जो खंड काव से प् पुछा जाएगा कितने नंबर का पूछा जाएगा पांच नंबर का पूछा जाएगा तो चलीए आप त्यागफथी खंडकावी के नायक प्रमुख पात्र हर्श्वर्धन का चरित्र चित्र किस तरीके से लिखेंगे इस प्रिश्ण के उत्तर में आपको सबसे पहली हेडिंग क्या डालना है आदर सुपूत्र एवं भाई और दूसरी हेडिंग क्या होगी देश प्रेमी दूसरी हेडिंग क्या रहेगी देश प्रेमी तीसरा विंदु है यहाँ पर अजेय योध्धा तीसरा विंदु क्या है अजेय योध्धा और चोथा विंदु है स् तब निष्ठ एवं द्रण निष्चई, करतब निष्ठ एवं द्रण निष्चई, तो आप इन महत्पूर्विंदों को विस्तार से कैसे लिखेंगे, यहां पर देख सकते हैं आप, हर्षवर्धन त्याग पती के नायक हैं, इस खंडकाव की शंपूर कथा का केंद्र वही हैं, और शंपूर घटना चक्र उन्ही के चारो और घुमता है, कथा आरंभ से अंत तक हर्षवर्धन से ही संबंधर रहती हैं, और हर्षवर्धन के चरित्र की मुख्य विसेस्ताएं निमलिल खित हैं, यहां पर आप देख सकते हैं पहली हेडिंग क्या है, आदर्ष पूत्र एवं भाई, इस खंडकाव में हर्षवर्धन एक आदर्ष पूत्र एवं आदर्ष पूत्र एवं आदर्ष भाई के रूप में पाठकों के समच आते हैं, इस खंडकाव में हर्षवर्धन एक आदर्ष पुत्र तथा आदर्ष भाई के रूप में पाठकों के समझ आते हैं अपने पिता के रुगण होने का समाचार पाकर वे आखेट से तुरंत लवट आते हैं और यथा शामर्थ उनकी चिकतशा करवाते हैं फिर पिता के स्वस्तना होने तथा माता द्वारा आत्मदाह करने की बात शुनकर वे भाव भिहुल हो जाते हैं फिर क्या होता है उनके पिता जब सुस्तन ही होते हैं और वे इस जीवन को त्याग देते हैं तथा माता आत्मदाह करने के लिए आत्महत्या करने के लिए ततपर हो जाती हैं तब हर्ष वर्धन नमा भी जाओ छोड़ो विचार यह मुझे चरुडों में लिप्टाओ और इसके बाद आप देख सकते हैं आदर्श पुत्र के समान ही वे आदर्श भाई का कर्तब भी पूरा करते हैं वे अपनी बहन राजश्री को अगनिदाह करने एवं सन्यास लेने से रोकते हैं बड़ दूसरा बिंदु क्या है देश प्रेमी दूसरा बिंदु है देश प्रेमी हर्श वर्धन सच्चे देश प्रेमी हैं उन्होंने छोटे राज्यों को एक साथ मिलाकर विसाल राज की अस्थापना की समराथ हर्श वर्धन ने छोटे छोटे राज्यों को एक साथ मिला करके विशाल राज की अस्थापना की देश की एकता एवम रच्छा है तो वे बड़े से बड़ा युद्ध करने से भी नहीं ही चकते थे, उन्होंने एक बड़े राज की अस्थापना ही नहीं की वरन धर्म पूरवक सासन भी किया, देश सेवा ही उनके जीवन का ब्रत है, इसके बाद आप देख सकते हैं अगली हेडिंग है अजेय योधा तो हर्श वर्धन एक अजेय योधा हैं दिद्रोही उनके तेज बल के आगे ठहर नहीं पाता कोई भी राजा उन्हें पराजित नहीं कर सका हर्श वर्धन को कोई भी राजा पराजित नहीं कर सका भारत के इ देखी है और इसके बाद आप देख सकते हैं अगली हेडिंग्स क्या है स्रेष्ठ सासक महाराज हर्षवर्धन एक स्रेष्ठ सासक है उनका शंपूर जीवन प्रजा के हितार्थ ही समर्फित है महाराज हर्षवर्धन ने अपना शंपूर जीवन प्रजा के हित में ही लगा द है शमराथ हर्षवर्धन के शासन में सभी लोगों को सभी प्रजा को समान नयाय और सभी को सुख उपलब्ध है और इसके बाद आप देख सकते हैं एगली हेडिंग क्या है महान त्यागी हर्षवर्धन महान त्यागी एवं आत्म सैयमी है हर्षवर्धन का अगला गुड क्या है महान त्यागी होने का और वे महान त्यागी एवं आत्म सैयमी है आत्म सैयम एवं शर्वश्य त्याग करने के कारण ही कभिने उन्हें त्याग पथी के नाम से पुकारा है प्रयाग में छह बार अपना शर्वश्य प्रजा के लिए दे देना उनके महान त्याग का प्रमाड है प्रियाग में अर्थात प्रतेक पांच वर्ष में सब्राथ हर्ष वर्धन प्रियाग को जाते थे और अपना शर्वश वहाँ पर दान कर देते थे यहां तक कि अपने वस्त्रों को भी वे दान कर देते थे और यह दान उन्हीं काफी ज़्यादा प्रशिद्ध बना देता है शर्वशुदान के बाद वे अपने पहनने के वस्त्र भी अपनी बहन राजश्री से मांग कर पहनते हैं अर्थात उस दान में ये अपनी वस्त्र भी दान कर देते हैं और पहनने के लिए अपनी बहन से अपने लिए वस्त्र मांगते हैं दिये समराट ने निजवस्त्र आभूसर वहाँ पर बहिन से भीख में मांग वस्त्र पहिना वहाँ पर समराट हर्ष वर्धन की अगली चारित्रगत विसेस्ता क्या है करतब निष्ठ एवं द्रण निष्चई समराट हर्ष ने आजीवन अपने करतब का पालन किया प्रारम में इच्छा ना होते हुए भी अपने भाई के कहने पर राज संभाला और प्रतेक संकटापन इस्थित में अपने करतब को निभाया बहन राजिस्री को वनों में खोज कर वे अपनी करतब निष्ठा का परिचे देते हैं तथा भाई की छल से की गई हत्या का समाचार सुनकर उन्होंने जो प्रतिग्या की थी उससे उनके द्रह निष्चई का पता चलता है लेकर चरड रज आर की करता प्रतिग्या आज मैं निर्मूल कर दूंगा धरा से अधर्म गोण शमाज मैं इस प्रकार यह इसपष्ट होता है कि हर्ष का चरित्र एक महान राजा आदर्ष भाई आदर्ष पुत्र एवं महान त्यागी का चरित्र है जिसके लिए प्रजा की सुख शुविधा ही सर्वो पर है और वह अपने मानवीय करतव्यों के प्रत भी निष्ठावान है तो कुछ इस तरीके से आप त्यागपथी खंड काविके नायक अर्थात प्रमुख पात्र हर्ष वर्धन के चरित्रगत विसेस्ताओं का वड़न कर सकते हैं और पांच न आप कमेंट जरूर कीजेगा अपनी महनत और लगन के साथ 2022 बोड परिच्छा की बहतर तैयारी करते रहिए पढ़ते रहिए मस्त रहिए जैहिंद